आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In the following question, some part of the sentence may have errors. Find out which part of the sentence has an error and select appropriate option. If a sentence is free from error, select no error. तो बेसिकली इस क्वेश्चन में हमें करना क्या है, हमें यहाँ पर एरर फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर सेंटेंस के किसी एक पार्ट में एरर हो सकता है, तो जहाँ भी एरर होगा हम उस पार्ट को सेलेक्ट करेंगे अपने आंसर के रूप में। अगर हमें लगता है कि पूरा के पूरा सेंटेंस एरर फ्री है, मतलब कहीं पर भी कोई एरर नहीं है, तो उस केस में हम नो एरर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो आइए हम सेंटेंस को पढ़ते हैं और चेक करते हैं कि क्या इस सेंटेंस में कहीं पर भी कोई ग्रामेटिकल एरर है। तो सेंटेंस हमारा यहां से शुरू होता है, the first demonstration of the live transmission of images were given by Georges Rignoux and A Fournier in Paris in 1909। No error. तो चलिए हम देखते हैं कि क्या यहाँ पर कोई भी एरर है। तो अगर हम फर्स्ट पार्ट को देखते हैं तो फर्स्ट पार्ट में क्या लिखा हुआ है, the first demonstration of the live. तो यहाँ तक तो कोई भी एरर नहीं दिखाई देता है। उसके बाद सेकंड पार्ट देखो क्या है, transmission of images were given by Georges Rignoux. तो यहां पर देखा जाए तो यहां पर ही हमारा सेंटेंस में एरर है। तो यहां पर एरर देखो क्या है, यहां पर वर नहीं होना चाहिए, यहां पर वर के जगह पे वाज होनी चाहिए। कारण, कारण यह है कि इस सेंटेंस में जो हमारा रियल सब्जेक्ट है वो इमेजेस नहीं है। एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में, जब कभी भी आपको नाउन फिर प्रीपोजिशन आ जाए, जैसे प्रीपोजिशन में ज्यादातर ऑफ आते हैं, फिर से आ गया नाउन, फिर से आ गया ऑफ, राइट, फिर से आ गया नाउन, तो इस तरह का स्ट्रक्चर अगर आपको मिले, मतलब नाउन प्लस ऑफ, ऑफ के जगह पे कोई और भी प्रीपोजिशन हो सकता है, फिर नाउन, फिर ऑफ, फिर नाउन, इस तरह से अगर सिलसिला चलते रहे। इसके बाद आता है वर्ब का, इसके बाद आता है कौन, इसके बाद आता है वर्ब, इसके बाद वर्ब का प्लेस आता है। तो ये जो वर्ब है ना, ये पहले वाले नाउन, जो पहला प्रीपोजिशन है, यानी कि जो पहला ऑफ है, उसके पहले जो नाउन है उसी के अकॉर्डिंग ये वर्ब एग्री करता है। इस बात को आप एकदम से नोट कर लीजिए, इस रूल पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, राइट। तो इसी तरीके से हमारे सब्जेक्ट को एक्सपैंड किया जाता है, उसे बड़ा किया जाता है और यहीं से कंफ्यूजन क्रिएट होता है, राइट। तो ऐसे स्थिति में नाउन ऑफ नाउन का जो स्ट्रक्चर मिले तो वर्ब हमेशा फर्स्ट वाले नाउन के अकॉर्डिंग जाएगा, यानी फर्स्ट वाले नाउन अगर सिंगुलर में होगा तो हमारा वर्ब भी सिंगुलर में होगा, अगर फर्स्ट वाले नाउन प्लूरल में होगा तो हमारा वर्ब भी प्लूरल में होगा। तो यहाँ पर भी वही प्रॉब्लम है, राइट। देखो यहाँ पर एक तो इमेजेस हमारा नाउन है, फिर से ऑफ है, फिर ट्रांसमिशन नाउन है, फिर देखो ऑफ है। तो इस तरीके से हम एक ऑफ यहाँ देख रहे हैं और एक ऑफ हम यहाँ देख रहे हैं, और ये ऑफ किसको जोड़ रहा है, नाउन को जोड़ रहा है, राइट। तो यहाँ पर जो भी हमारा वर्ब है ये सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा, ये हम कैसे डिसाइड करेंगे? ये हम डिसाइड करेंगे फर्स्ट सब्जेक्ट, यानी कि जो ऑफ के पहले जो हमारा फर्स्ट नाउन आया, यानी फर्स्ट ऑफ के पहले जो नाउन आया उसी के नंबर के अकॉर्डिंग। अगर वो सिंगुलर नंबर में होगा तो हमारा वर्ब सिंगुलर होगा, अगर वो प्लूरल नंबर में होगा तो हमारा वर्ब प्लूरल में होगा। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि इस सेंटेंस का जो हमारा रियल सब्जेक्ट है ये है डेमोन्स्ट्रेशन। तो सब्जेक्ट क्या है, डेमोन्स्ट्रेशन। अब मुझे बताओ डेमोन्स्ट्रेशन कैसा सब्जेक्ट है, ये सिंगुलर या प्लूरल है? तो ये क्या है, ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, राइट। और अगर ये सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहाँ पर यहाँ पर वर नहीं होना चाहिए, यहाँ पर वर के जगह पे वाज यानी कि सिंगुलर वर्ब होनी चाहिए, राइट। तो इसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि जो हमारा एरर मिला किस पार्ट में मिला, सेकंड पार्ट में मिला। तो इसलिए हम कौन से ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, सेकंड ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। I hope you understood it. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।